Save time and earn more money with this technique. So in many types I have seen that clients पहले एक डील बनाते हैं एक पर्टिकुलर एस्पेक्ट रेशियोज के लिए, जैसे कि मान लो कि वाइड वीडियो बनाने के लिए आपको बोला है, देन क्या होता है उसका बाद में माइंड चेंज होता है या फिर उसको ज़रूरत होता है डिफरेंट एस्पेक्ट रेशियोज का भी। एंड मेनी टाइम्स आपने ये भी देखा होगा कि जो कि अच्छे फेमस वीडियो ऑथर्स है उन लोगों का जो डिज़ाइन टेम्पलेट आपको मिलते हैं वो auto resizable होते हैं, राइट। यानी कि आप कोई भी कंपोजिशन लीजिए एंड वो जो डिज़ाइन है ऑटोमेटिक अडाप्ट कर देता है। एंड इस टेक्निक के लिए जो रिक्वायर्ड एसेट्स है वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, सो आप जाके डाउनलोड कर लेना ज़रूर। So with that said let's begin. All right, so जैसे कि आप लोग देख सकते हो कि मैंने एक सिंपल सा डिज़ाइन बनाया है। अब इसी डिज़ाइन को हम लोग auto resizable बनाएंगे। तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, पहले जाऊँगा लेयर पे, पे जाके मैं सिलेक्ट कर लूँगा न्यू एंड क्रिएट करना है एक न्यू नल ऑब्जेक्ट। इसका जो नेम है उसको हमें चेंज करना है ग्रुप वन पे, ठीक है। देन उसका जो डुप्लीकेट है बना लूँगा मैं by pressing control D, so one and two. अब मैं तीन डुप्लीकेट इसलिए बनाया क्योंकि मेरे पास यहाँ पे तीन एलिमेंट्स है। आपके पास जितना भी एलिमेंट्स होगा डिज़ाइन में आपको उतना नल बनाना है, ठीक है। अब जो नल ऑब्जेक्ट मैंने क्रिएट किया है उसको मैं प्रॉपरली पोजीशन कर लूँगा। सो ग्रुप टू को मैं यहाँ पे रखता हूँ, ठीक है। देन उसके बाद क्या करना है, जो नल ऑब्जेक्ट है उसका जो एंकर पॉइंट है उसके हमें डिज़ाइन के अकॉर्डिंग सेट कर देना है। तो जो पहले का नल है ग्रुप वन वो एक्चुअली हमारे डैश के लिए है, सो मैं इसको यहाँ पे प्लेस कर दूंगा। नेक्स्ट जो ग्रुप है उसको मैं प्लेस कर दूंगा यहाँ पे। एंड क्योंकि ये जो टेक्स्ट है ये लेफ्ट अलाइन है इसके लिए मैं इसको लेफ्ट में पोजीशन किया, ठीक है, ना कि सेंटर में। एंड जो ग्रुप थ्री है उसको भी मुझे यहाँ पे पोजीशन कर लेना है। अब उसके बाद मैं क्या करूँगा, फिर से एक न्यू नल ऑब्जेक्ट मैं क्रिएट कर लूँगा एंड इसका मैं नाम दूंगा कॉम्प साइज, ओके। जो एलिमेंट्स है उसको मैं पेरेंट कर दूंगा अपने हर एक नल के साथ, ठीक है। सो जो ये थर्ड एलिमेंट है इसको भी मैंने पेरेंट कर दिया अपने थर्ड नल ऑब्जेक्ट के साथ जो कि ग्रुप थ्री है। जाऊंगा कॉम्प साइज पे, प्रेस करूंगा S, then scale property open up हो जाएगा एंड उसके बाद मैं प्रेस करूंगा ऑल्ट एंड लेफ्ट क्लिक, जो expression विंडो है वो ओपन हो गया। देन उसके बाद ये जो स्क्रिप्ट मैंने आप लोगों को दिया है इसको कॉपी कर लूँगा। आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेक कर लेना, आप लोगों को ये सब कुछ मिल जाएगा। देन उसके बाद ग्रुप के लिए जो कोडिंग दिया है मैंने उसको कॉपी कर लेना है एंड जाना है ग्रुप वन में, देन प्रेस करना है एस एंड फिर से alt left click, then control V paste, ठीक है। अब उसके बाद मैं क्या करूँगा, मैं स्केल को सिलेक्ट कर लूँगा एंड राइट क्लिक करूँगा and copy expression only option को मैं सिलेक्ट कर लूँगा, ठीक है। देन जाना है ग्रुप टू में एंड पेस्ट कर दूंगा इसको by pressing control V and group three में भी जाऊँगा कंट्रोल वी। तो उससे क्या होगा, जो हमारा ओनली expression है वो हमने कॉपी पेस्ट कर लिया, ठीक है। अब उसके बाद मैं फिर से जो expression दिया है उसको मैं कॉपी कर लूँगा फॉर द बीजी एंड ये वाला expression हमारे जो बीजी है, बैकग्राउंड है, उसको यूनिफॉर्मली स्केल करने के लिए है। सो बीजी को मैं सिलेक्ट करने के बाद प्रेस करूँगा एस एंड फिर से ऑल्ट लेफ्ट क्लिक एंड इसको कर देना है पेस्ट यहाँ पे। परफेक्ट। देन उसके बाद मैं क्या करूँगा, जो हमारे ग्रुप वन है, ग्रुप टू है एंड ग्रुप थ्री है, सबको सिलेक्ट कर लेना है एंड लिंक कर देना है और पेरेंट कर देना है अपने कॉम साइज लेयर के साथ, ठीक है। ऑलराइट, सो ये जो है रेडी हो गया है। Now press control K and now you can change the width and height according to your need and look at the design, it's automatically adapting to the new composition size, right? Let's say इसको करते हैं अभी thousand eighty by thousand eighty, square format है एंड देखो। सो आई होप आप लोगों को आज कुछ नया सीखने को मिला है एंड अगर आप लोगों को ये वाला वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को जरूर लाइक करना है एंड अगर आप लोगों को motion graphics कोडिंग के बारे में ज़्यादा जानना है तो आप लोग कमेंट में मुझे ज़रूर बताना, मैं एक न्यू सीरीज क्रिएट करने के लिए सोच रहा हूँ। So with that said, this is Shubham Pramanik signing off. I will see you in the next video. तब तक के लिए Keep Animating, Keep Smiling, good bye.